बॉलीवुड के सुपरस्टार सलमान खान को लगातार मिल रही धमकियों के बाद अब बिहार के पूर्णिया से निर्दलीय सांसद pappu यादव को जान से मारने की धमकी मिली है। अब आप सोच रहे होंगे कि सलमान खान और pappu यादव के तार आखिर कैसे जुड़ गए, तो आपको बता दें कि pappu यादव को यह धमकी lawrence bishnoi गैंग के गुर्गों ने दी है। यह वही गैंग है जिसने मुंबई में एनसीपी नेता बाबा सिद्दीकी की हत्या की थी। धमकी देने वाला गुर्गा झारखंड की जेल में बंद है। उसने pappu यादव को वीडियो कॉल करके धमकी दी। अब इस धमकी देने की वजह को समझने की जरूरत है। आखिर लॉरेंस गैंग क्यों pappu यादव को निशाना बना रहा है? तो बात साफ है कि pappu यादव ने बाबा सिद्दीकी की हत्या के बाद खुला चैलेंज लॉरेंस गैंग को दिया था, जिसमें उन्होंने गैंग को टुच्चा टपोरी बताते हुए 24 घंटे में खत्म कर देने की बात कही थी। यह बयान खूब सुर्खियों में रहा, लेकिन अब लॉरेंस गैंग ने pappu यादव को ही टारगेट कर लिया है। हालांकि इस धमकी का कॉल रिकॉर्डिंग भी सामने आया है, जिसके बाद पुलिस के पास शिकायत दर्ज की गई है। आपको बता दें कि धमकी देने वाले गैंगस्टर का नाम अमन साहू बताया जा रहा है, जो झारखंड का है। अमन के करीबी मयंक ने सोशल मीडिया पर पोस्ट करके pappu यादव को धमकी दी है। 26 अक्टूबर को मयंक सिंह नाम के फेसबुक अकाउंट से पोस्ट किया गया था। इस पोस्ट में लिखा था, समाचार पत्रों के जरिए जानकारी मिली है कि बीते दिनों बिहार के पूर्णिया से निर्दलीय सांसद pappu यादव उर्फ राजेश रंजन ने लॉरेंस भाई के बारे में उल्टा पुल्टा बयान दिया था। वहीं मयंक ने आगे कहा, मैं pappu यादव को स्पष्ट रूप से कहना चाहता हूं कि तुम औकात में रहकर चुपचाप राजनीति करो, ज्यादा इधर उधर तीन पांच करके टीआरपी कमाने के चक्कर में मत पड़ो, वरना रेस्ट इन पीस कर देंगे। यह धमकी एक ऑडियो क्लिप के माध्यम से भी वायरल हो रही है। हालांकि इस वीडियो क्लिप की पुष्टि The News Post नहीं करता, लेकिन वायरल वीडियो से ये तो स्पष्ट है कि pappu यादव को धमकी दी जा रही है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक मयंक सिंह इस समय मलेशिया में है और वहीं से आपराधिक गतिविधियों का अंजाम दे रहा है। वहीं अमन साहू झारखंड की जेल में बंद है और जेल से ही अपने गैंग को चला रहा है। जेल में रहते हुए ही उसने जैमर बंद करके pappu यादव को वीडियो कॉल की थी। हालांकि pappu यादव ने फोन नहीं उठाया।